किसान साथियों नमस्कार, एक बार फिर उपस्थित हूं आपके समक्ष एक खास जानकारी के साथ। और दोस्त आज की वीडियो में आपको जानकारी मिलेगी बकरी पालन के ऊपर। बहुत सारे हमारे भाई जो बकरी पालन के व्यवसाय में उतरना चाहते हैं, तो आज की वीडियो बहुत कुछ सिखाएगी उनको, क्योंकि बहुत सारे भाई ऐसे भी हैं जो बकरी पालन तो कर लिए, उसके बाद फिर उनका फार्म बंद हो गया, तो फिर किसी काम का रहता नहीं है, आपका खर्च हो जाता है, समय भी लगता है, और जिस उम्मीद से बकरी पालन में उतरते हैं उस उम्मीद पर बकरी पालन आपके लिए खरा नहीं उतरता है, तो कहीं ना कहीं गलती आपकी होती है दोस्त। ये हमेशा कोशिश रहती है कि नए नए कंटेंट, नए नए जानकारी से आपको अवगत कराया जाए।
आज की वीडियो
में बहुत सारी जानकारी आपको नहीं मिलेगी, और चूँकि कहा भी जाता है कि जो सफल व्यक्ति होते हैं वही सफलता के राज किसी दूसरे को बता भी सकते हैं, तो एक सफल गोट फार्मर के यहाँ ही आज वीडियो बन रहा है। तीन साल पहले मैं यहाँ पर पहली बार आया था और वीडियो बनाया था, और आज उसके बाद बहुत सारे वीडियो तो बने ही हैं, लेकिन आज जो वीडियो बन रही है एक नए स्वरूप में इस फार्म को मैं आपको दिखाऊंगा। पहले तो एक फार्म था इनके पास, एक शेड था, और आज तीन तीन शेड है जो मेरे पीछे आप देख पा रहे होंगे, देख रहे हैं। सबसे सबसे पहली बार मैं इसी शेड में वीडियो बनाया था। उस समय भी इनके फार्म में मौजूद जो संख्या थी वो लोग सत्तर से अस्सी के करीब थी। उसके बाद फिर देख लीजिए यहाँ पर जो दूसरा जो इनका शेड बना था वो ये बना था, और तीसरा जो अब बना है वो ये बना है। तो जाहिर सी बात है इतना खर्च किए हैं तो बिना कमाई किए तो खर्च करेंगे नहीं। और सबसे बड़ी बात है कि जो यहाँ के फार्मर हैं, जो इस फार्म के ऑनर हैं, खुद एमबीए किए हुए हैं, वेल एजुकेटेड हैं। कोई भी कदम उठाएंगे तो सोच समझ के ही उठाएंगे। तो चलिए उनसे हम बात करते हैं कि भाई आपने क्या किया, क्या जादू किया और कौन सा रास्ता अख्तियार किया, इससे आपको इतनी सफलता मिली है। कंप्लीट जानकारी दोस्त आज के वीडियो में मिलने वाली है, तो बने रहिएगा हमारे साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारे साथ आ गए हैं शाहनवाज भाई, स्वागत है सर हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका।
सर आपका और आपके जितने भी व्यूअर हैं सभी का मेरे फार्म पे बहुत बहुत स्वागत है सर।
तीन साल पहले सर आपके पास पहली बार मैं आया था। इंट्रो में अपने दर्शकों को भी बताया कि तीन साल पहले पहली बार शाहनवाज भाई के फार्म पर मैं आया था, तो उस समय एक शेड था आपके पास, और आज तीन तीन शेड है। एक तो वो जो पहले वाला था वो तो है ही, लेकिन दो एलिवेटेड शेड भी आपने बनाया। तो बहुत सारे किसान भाई जो इस वीडियो को देख रहे हैं, सबसे पहले इसी इसी बात की चर्चा करेंगे भाई कि तो आपने तरक्की किया और बहुत सारे लोगों का फार्म बंद हो गया, तो आपने क्या जादू किया?
सर देखिए, जादू इसमें कुछ नहीं होता। सबसे बड़ी बात होती है एक गोट फार्मिंग में लोग धैर्य रखना सीखे पहले, बिना धैर्य के फार्मिंग नहीं हो सकता। एक तो ये, दूसरी बकरी से मोहब्बत होनी चाहिए। जिस बकरी, जिस बंदे को बकरी से मोहब्बत होगा, बकरी से प्रेम होगा ना, वही बंदा बकरी पाल सकता है, ताकि उसकी हर दुख सुख और तकलीफ़ क्या, किस वक्त पे खाना देना है, कौन सी बीमारी में कौन सी दवा चाहिए, कब इनको क्या चाहिए, वो सब कुछ इनको अगर मिले तो किसी तरह की कोई परेशानी बकरी फार्म में नहीं आती। एक तो ये, दूसरा खिलाने की जो व्यवस्था होती है, फर्स्ट टाइम अगर हम फार्म खोलते हैं तो फर्स्ट टाइम फार्म खोलने के बाद एक से सवा साल तो हमें वेट करना है। एक से सवा साल के बाद ही हमें बेनिफिट कुछ दिखने को मिलेगा उसमें। यूँ कहा जा सकता है कि लगभग डेढ़ साल में पूंजी डबल हो जाती है, लेकिन लोग ये मानेंगे नहीं।
लेकिन जीता जाता उदाहरण हमारे फार्म पे दिख रहा होगा कि अगर फ़ायदा ना होता तो शायद आज एक से तीन फार्म नहीं होता। और फार्म भी ऐसा है कि शायद शायद हमने कर दिया, शायद बिहार में भी किसी का हो शायद।
तो चूँकि हमारे दर्शक देख रहे हैं वीडियो के माध्यम से और अनुमान लगा रहे होंगे कम से कम एक आध करोड़ तो यहाँ पर लगा होगा पूंजी।
जी, इसमें कहीं से दो राय नहीं सर।
तो एक करोड़ पूंजी सर ने लगाया है बकरी पालन के व्यवसाय में, तो शुरुआत में ही नहीं लगाया है, शुरुआत एक छोटे से सेट से किए थे। उस समय जब सर आपके पास आया था तो लोग साठ से पैंसठ बकरी आपके पास हुआ करता था, और आज कम से कम इस फार्म में तो तीन सौ बकरी होगी।
आ, नहीं सर, फोर हंड्रेड सेवेंटी थ्री अभी फ़िलहाल बच्चे बच्चे लेकर सर, तिहत्तर पीस है।
अच्छा, चार सौ तिहत्तर पीस आपके पास अभी बकरी है, मौजूद है।
जी जी जी, बच्चे लेकर सर।
तो बच्चे लेकर तो ये जो कहानी है दोस्त, एक बार एक दिन की नहीं है, कम से कम चार से पाँच साल इन्होंने बकरी पालन को डेडिकेटेड दिया है, एकदम समर्पित रूप से दिया है, तब जाकर के इस सफलता का स्वाद चख रहे हैं। तो शुरुआत से मैं आता हूँ शाहनवाज भाई कि जो भाई हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं वो भी सफलता का स्वाद चखना चाहते होंगे, तभी इस फील्ड में आएंगे। जाहिर सी बात है आएंगे तो पूंजी भी उनको लगेगा। तो शुरुआत कैसे करनी होगी उनको?
हाँ देखिए सर, एक सफल फार्मर वही बन सकता है जिसमें तीन गुण होगा। तीन गुण it mean that कि जो बंदा फार्मिंग कर रहा है, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो सिर्फ इन्वेस्ट करते हैं, उनके बिहाफ में कोई स्टाफ सोचते हैं कि हम स्टाफ को रख देंगे बकरी कमा के देगी, तो ऐसा नहीं संभव है। दूसरा, उनके
यानी कि एक बात गांठ के गांठ बांध लें किसान बंधु कि अगर उनके पास पैसा है तो और सोचते हैं कि भाई बकरी दस सौ पचास रख लेते हैं और दो चार मजदूर रख लेते हैं तो उनकी फार्मिंग नहीं चलने वाली है।
संभव नहीं है, संभव ही नहीं है। जब तक आप खुद गाइडेंस नहीं करेंगे, खुद ध्यान नहीं देंगे किस बकरी को कौन सी चीज़ चाहिए, आप देखेंगे तभी आपको दिखा है। स्टाफ को कुछ नहीं दिखता है। स्टाफ जो होता है ना, रियल देखिए तो स्टाफ इस चीज़ का सिर्फ आंख उसके पास होता है कि हमारा महीना कब लग रहा है। अगर दस तारीख को महीना लग रहा है तो सिर्फ दस तारीख का इंतजार कर, कोई बकरी बीमार उसे नहीं दिखेगी, बकरी भूखी है वो नहीं दिखेगी, प्यासी है उसको नहीं दिखेगी। बट आप उसके जब मालिक है ना, आप, आप पैसा उसमें लगा हुआ, आपको बकरी से मोह होगा, बकरी से लगा होगा तो आपको दिख जाए कि हमारी ये बकरी तकलीफ में है।
तो यानी कि जब बकरी पालन की शुरुआत करें तो अपने आप को एकदम बिल्कुल ही ये इत्मीनान कर ले कि हमको ही करना है, उसके बाद ही फिर जब हम ट्रेंड हो जाएंगे, नॉलेज हो जाएगा, उसके बाद फिर लेबर के भरोसे हम छोड़ सकते हैं।
जी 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 एकदम बेशक सर। एक तो ये हो गया। दूसरा सबसे बड़ी बात है कि बकरी को स्टॉल फीडिंग पर जो हम लोग जैसे देख रहे हैं कि स्टॉल में बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं गेहूं का भूसा चोकर खिलाकर हम बकरी को पाल लेंगे। गेहूं का भूसा चोकर खिलाकर भी बकरी को पाला जा सकता है, बट वहाँ पर परेशानी कहाँ पर आती है, दो महीना, चार महीना, छः महीना जैसे ही खर्च करना पड़ता है। सिर्फ गेहूं के भूसा में लोग समझते हैं पैसा नहीं लगता, लेकिन पैसा उसमें भी लगता है। अभी भी आज के डेट में गेहूँ जो है, गेहूँ का भूसा लगभग चौदह रुपये के जी है। अगर डेढ़ किलो ये भूसा खाई तो लगभग बीस रुपये खा गए। उसके साथ में चोकर चाहिए, चने का छिलका चाहिए, मक्का चाहिए, सिर्फ मल्टी मल्टी विटामिन चाहिए, मिनरल मिक्सचर चाहिए, सब कुछ चाहिए।
मिनरल मिक्सचर चाहिए,
सब कुछ मिलाने के बाद वो फीडिंग कॉस्ट लगभग हमारे पास तीस रुपये के आसपास चला जाता है। और तीस रुपये एक बकरी पर पर डे खर्च, एट मिनट की लगभग महीने का नौ सौ के दवा वगैरह लेके यूँ देखिए कि एक हज़ार रुपये खर्च है।
महीने का नौ सौ रुपया और सालाना कम से कम दस से बारह, दस से ग्यारह हज़ार रुपया।
अगर छः दस बकरी भी रख रहे हैं सर, दस हज़ार महीना खर्च हो गया।
तो किसी व्यक्ति की आय सर जी बीस हज़ार होगी तब तो वो दस हज़ार में बकरी में खर्च कर सकता है ना। लेकिन लोगों में एक जुनून होता है कि नहीं चलो ठीक है, आज हम मेरे पास पैसा हमने बकरी ले लिया, खरीद लिया और पालना शुरू कर, दो महीने तीन महीने चार महीने करते हैं, उसके बाद थक जाते हैं, वो लोग कंटिन्यूटी नहीं कर पाते। अगर कंटिन्यूटी एक से सवा साल किया जाए तो इंशाल्लाह कामयाब हो जाएंगे। ये होना ये चाहिए कि आप सूखा चारा के साथ साथ में हरे चारा पर ध्यान दें। हरा चारा में इंटरमीडिएट की आपके पास अगर ज़मीन है, ज़मीन नहीं तो ज़मीन की व्यवस्था कर ले, उसमें हरा चारा लगा दे। कोई भी जई, जनेरा, बरसीम, नैपियर, पेड़ का पत्ता, मैंने हरा चारा जो फ्री का उपलब्ध हो, हमारी बकरियां फ्री में पल सके।
मोस्ट यानी कि शाहनवाज भाई का कहने का मतलब यही हुआ कि अगर आप बकरी पालन के व्यवसाय में आते हैं तो सबसे पहले तो धैर्य रखना होगा। और दूसरी बात सर ने बताया कि खर्च, तो खर्च को कम करना पड़ेगा। खर्च कम नहीं करेगा तो फिर आपके ग्रिप में वो खर्च नहीं रहेगा, आपके पैकेट पर काफ़ी वजन पड़ने वाला है। और पैसा अगर आपके पास नहीं हो तो आपकी बकरी भूखी हो सकती है या तो फिर बहुत सारा बहुत कुछ हो सकता है। तो उसका यही उपाय है कि ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आप हरा चारा लगा लीजिए। और दूसरी बात है कि जब फार्मिंग में उतरे तो तुरंत आपको पैसा नहीं आएगा, तो कम से कम आपका एक पैरेलल एक पाइपलाइन बिछना चाहिए या होना चाहिए तहाँ से जहाँ से उस कुछ पैसा आ सके। क्यों सर?
जी सर, एकदम कहीं ना कहीं से आय का स्रोत होना चाहिए तब तो बकरी में खर्च होगी ना। खर्च करने के लिए भी कहीं ना कहीं से आएगा तभी जाएगा खर्च होगा। ये तो दो चीज़ हो गई। तीसरा सबसे अहम चीज़ है क्या कि जो हमने कहा इंतज़ार, इंतज़ार किसी भी किसान भाई को लगभग सवा से डेढ़ साल इंतज़ार करना चाहिए फर्स्ट टाइम में, उससे पहले आदमी को हार नहीं मानना चाहिए सर।
यानी कि डेढ़ साल समय लगना ही लगना है।
सवा से डेढ़ साल एकदम इंतज़ार, अगर तीन चीज़ कर लेते हैं तो इंशाल्लाह वो कामयाब हो जाएंगे सर।
हाँ, अब मूल रूप से आते हैं सर मुद्दे पर। जो भाई बकरी पालन के व्यवसाय में आएंगे तो आपने बताया कि भाई बहुत ज़्यादा पैसे वाला भी आज के फील्ड में आज के समय में आ रहे हैं, तो उनकी पैसे की गर्मी भी बकरी शांत कर देती है, बिल्कुल शांत कर देती है।
एकदम एकदम
तो कम से कम उनको अगर उतरना है तो मिनिमम कितने बकरी से उतरना होगा और कितना पैसा उनको व्यवस्था रखना होगा बकरी के खरीदने में। और आपने बताया कि डेढ़ साल तक इत्मीनान रखना होगा, उनको इंतज़ार करना होगा, तो उसका भी खर्च सर जोड़ करके बता दीजिए कि कितना खर्च, कितना पैसा उनको व्यवस्था करना पड़ जाएगा।
देखिए सर जी, उसमें क्या है तो दो तरह की फार्मिंग होती है। अगरचे उनको ग्रीन फूड पर रखना है, हरा चारा अगर चारों पर पर्याप्त मात्रा में होता है तो पर डे एक बकरी पे पाँच रुपये में इंटरमीडिएट के लगभग दो सौ ग्राम दाना पर डे एक बकरी को देते हैं और भरपेट हरा चारा देते हैं तो हमारा फीडिंग कॉस्ट नौ के बराबर लगता है। बकरी में पाँच रुपये तो खर्च किया जा सकता है ना।
जी बिल्कुल।
पर डे एक बकरी पे पाँच रुपये खर्च करते हैं तो पाँच या पंद्रह डेढ़ सौ, यूँ समझिए कि दो सौ रुपये खर्च महीना का, बारह दूनी चौबीस सौ रुपया, लगभग ढाई हज़ार के आसपास खर्च होता है। एक साल में एक बकरी पर ढाई से तीन हज़ार रुपये खर्च होगा अगर आप हरा चारा देते हैं तो। तो इतना खर्च किया जा सकता है क्योंकि एक साल में एक बकरी दो दूनी चार बच्चे तो देती है ना, बारह से तेरह महीने में जनरली दो बच्चे दे। एक बच्चे की खुदा न खास्ता अगर मोर्टेलिटी भी होती है फिर भी हमारे पास तीन बच्चे आए, तीन बच्चे तो कमा के देंगे ना सर।
तीन बच्चे
एक
करम फूटेगा तो पाँच हज़ार में तो बिकेगा, तो फिर भी पंद्रह पंद्रह हज़ार तो आ ही जाएगा।
पाँच या पंद्रह हज़ार तो आ जाएगा। जी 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 एकदम सर। लेकिन पर अगर बरबरी पालते हैं तो बरबरी पाँच हज़ार में नहीं बिकता, किस्मत भी बढ़ जाएगा ना सर। एक साल का बच्चा जो होगा ना बारह से पंद्रह हज़ार में बिकता है सर जी। तो उनको हर हाल में बकरी बीस से पच्चीस रुपये कमा के देगी देगी, सारा फीडिंग कॉस्ट काटने के बाद बीस हज़ार में कहीं से दाग नहीं लगने वाला है सर। तो बीस हज़ार अगर एक बकरी अगर आपने दस हज़ार बारह हज़ार पंद्रह हज़ार में खरीदा बकरी और बीस हज़ार रुपये कमा के दे रही तो अपनी आपकी जो पूंजी है उसको तो डबल तो कर ही रही ना।
बशर्ते आप उतना दिन रुक जाए तो।
हाँ, तो इसमें सर एक, एक फिगर सर बता दीजिए, चूँकि जो भाई हमारे बकरी पालन करेंगे तो समय तो प्रॉपर वो अपना देंगे उसमें, तो उनकी मजदूरी उसमें निकलनी चाहिए। तो एक फिगर क्या होनी चाहिए, दस प्लस वन या पंद्रह प्लस वन या तो पच्चीस प्लस टू?
देखिए सर, एक छोटे फार्मिंग के लिए, छोटे जो लेवल का फार्मिंग है, जिनकी आय कहीं ना कहीं से दूसरी जगह भी वो बंदे लगे हों और चाहते हैं कि बकरी पालन करना शुरू करें और इतना से कहें कि कुछ ना कुछ उसका आवक उनको दिखे, ताकि उनको फ़ायदा दिखे, कल को के भविष्य में वो आगे की ओर बड़ा फार्म कर सकें कि सोचे।
जी जी।
दस बकरी और एक बकरा से करें छोटे फार्मिंग, बट एक अच्छा और छोटा, अच्छा के साथ में छोटा फार्मिंग करना चाहते हैं तो बीस बकरी और एक ब्रीडर होगा तो इंशाल्लाह वो बंदे कामयाब हो जाएंगे सर।
या तो पच्चीस पर दो।
जी सर।
आ, तो कितना रकम उनको खर्च करना पड़ेगा, कितना व्यवस्था आगे के लिए रखना पड़ेगा?
और सर जी देखिए, हमारे यहाँ अभी जो फिलहाल हम जो फार्मिंग कर रहे हैं, पहले तो बरबरी करते थे, अभी हम बरबरी है, बोर है और साथ में ब्लैक बंगाल में भी संकर नस्ल की ब्लैक बंगाल हमारे पास है। तो जो बंदे नए किसान भाई हैं उनके लिए तो बोर नहीं है, वो बरबरी और संकर संकर नस्ल की जो ब्लैक बंगाल, जो ऊंचे कद की ब्लैक बंगाल आती है, जिनके पास दूध की भी अच्छा क्षमता होती है, बच्चे देने की क्षमता अच्छी होती है, उनकी ग्रोथ भी अच्छी होती है, उससे वो कर सकते हैं। और उनकी लागत यूँ समझिए कि दस हज़ार से पंद्रह हज़ार के बीच में पर बकरी के हिसाब से पड़ेगी। अब उनका क्या व्यय करना है, उसमें कितना पैसा खर्च करना चाहते हो वो तो वो समझे। एक बकरी की कीमत हमने बता दी कि दस हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार के बीच में उनको जी खर्च हमने खर्च बता दिया, पूरे एक साल का बजट ले ले, उसके हिसाब से वो शुरू करें सर।
और खर्च भी आपने बता दिया, और खर्च भी बता दिया। बिल्कुल, तो मान के चलिए लगभग पौने दो लाख रुपया अगर उनके पास रहेगा तो आराम से बकरी आ जाएगी,
एकदम एकदम से एक साल के खर्च के साथ में आ जाएगी सर।
एक साल के खर्च के साथ आ जाएगी पौने दो लाख रुपया में। और खर्च तो आपने बताया भी कि भाई कि अगर हरा चारा पर्याप्त मात्रा में अपने खेतों में लगा लेंगे तो काफ़ी कम खर्च में बकरी को पाल सकते हैं, सेहत भी अच्छी रहेगी। थोड़ा बहुत अनाज वगैरह दे दीजिए, छिटपुट दे दीजिए, उसी में बकरी आपकी सेहत सेहतमंद रहेगी। लेकिन इसके अलावा भी सर एक और है कि जहाँ पर हमारे किसान बंधु जो खास करके ग्रामीण एरिया में बकरी पालन करते हैं, मात खा जाते हैं, उन लोगों को तो पता ही नहीं है भाई कि वैज्ञानिक तरीके से बकरी पालन कैसे करें और और बकरी अगर बीमार हो तो कैसे उसको ठीक करें और बीमारी आने से पहले किस तरह का बचाव रखें, वैक्सीनेशन और डिवार्मिंग कैसे करें, तो इस पर आप क्या कहेंगे सर?
आ, सर देखिए, वैसी बात में क्या है कि हमारे यहाँ से जो बंदे बकरी लेते हैं, हमारे यहाँ ट्रेनिंग की कोई व्यवस्था नहीं है, मतलब ट्रेनिंग हम लोग करवाते नहीं है, बट वैसे बंदे जो हमारे यहाँ से बकरी लेते हैं उनको जिस दिन बकरी लेते हैं उस दिन वो सारी जानकारी देते हैं। ये सारी जानकारी, इसका मतलब ये हो गया कि ये बकरी को कैसे पालते हैं, कौन सी बीमारी में कौन सा दवा देना है, क्या क्या आपको सेपरेसी मेंटेन करना, वो सब कुछ हम लोग बताते हैं। उसके बाद भी भविष्य में किसी तरह की कोई परेशानी आती है तो बेझिझक कॉल करें और हम लोग बात करके उनको जो हमारी नॉलेज है उन तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे सर।
तो वैक्सीनेशन और डिवार्मिंग कितनी जरूरी है सर? बकरी पालन में अगर इसको लागू नहीं करते हैं बकरी पालक तो क्या दुष्परिणाम निकल सकता है?
सर देखिए, बकरी पालन अगर कर रहे हैं तो हर हाल में डिवॉर्मिंग करना है, बिना डिवॉर्मिंग के आप कामयाब कभी नहीं हो सकते हो। दूसरा, वैक्सीनेशन भी उसी तरह का वैक्सीन, जैसे अपने यहाँ जो वैक्सीन होता है वो तीन वैक्सीन तो जनरली होनी चाहिए, P P R, F M D, E T plus T T. अब तो एफ एम डी में भी दो वैक्सीन साथ में अटैच आ गया है, एच एस और बी क्यू साथ में आ गया। It mean कि हमारे पास पाँच छः वैक्सीन लग जाते हैं सर। अगर ये छः वैक्सीन को अगर मेंटेन कर चलते हैं तो इंशाल्लाह कोई तकलीफ आएगी नहीं सर।
थोड़ा बहुत वही सर्दी खांसी बुखार आ सकता है।
वो तो सीजन, ये तो सीजनल, इसका तो कोई गिनती नहीं सर। अगर अचानक ठंडी आ गया, अचानक धूप आ गया, उसमें थोड़ी सी सर्दी हो गई तो प्रिकॉशन हम लोग कर लेंगे सर उसका।
वो आराम से बचाया जा सकता है। अगर वैक्सीनेशन और डिवार्मिंग समय पर अगर लागू करते हैं तो फिर कहीं कोई दिक्कत उनको नहीं हो रही। लगभग नब्बे प्रतिशत बीमारियों से अपनी बकरियों को दूर रखेंगे।
मुक्त हो जाएगी सर। जी सर।
अब बात करते हैं सर नस्ल की। आपके यहाँ तीन बकरी की फार्मिंग हो रही है। एक तो है कि बरबरी नस्ल की टॉप क्वालिटी की बरबरी नस्ल आपके पास है, जो हमारे दर्शक वीडियो के माध्यम से देख भी रहे हैं।
जी।
और दूसरी जहाँ पर मैं वीडियो बना रहा हूँ, यहाँ पर ये छोटा सा एरिया है, लेकिन यहाँ पर भी बोर नस्ल, जो कि बकरी की दुनिया का आईफोन कहलाता है, तो बोर नस्ल की फार्मिंग हो रही है।
जी। जी जी।
और तीसरी आपकी संकर नस्ल की जो क्रॉसबीट की ब्लैक बंगाल है, उसकी फार्मिंग हो रही है।
ब्लैक बंगाल
तो आ, बोर नस्ल के ऊपर सबसे पहले आते हैं सर। काफ़ी लोग जानना चाहते होंगे कि भाई ये बोर नस्ल की पालन करेंगे, काफ़ी महंगी बकरी आती है, तो इसकी क्या खासियत है कि इतनी महंगी है?
सर इसमें खासियत सबसे बड़ी बात है, इसका बॉडी वेट गेन जो आता है ना प्रति महीने के हिसाब से लगभग छः किलो का महीना उसका ग्रोथ आता है, जो किसी अन्य बकरियों में नहीं है सर। ये एक तो ये, लेकिन इसको नए किसान नहीं पाल सकते हैं, इसलिए कि ब्रीड इतनी महंगी है ना कि अगर छः महीने का बच्चा भी लेते हैं तो मिनिमम चालीस हज़ार अगर अच्छे क्वालिटी का है तो अच्छे में it में डायरेक्ट साउथ अफ्रीका का बच्चा नहीं मिल पाएगा, क्योंकि वो तो बहुत महंगा होता है।
पाँच लाख।
यहाँ इंडियन ब्रीड जो आता है, यहाँ इन वहाँ से बकरी आकर यहाँ जो बच्चे को जन्म दी, उससे जो बच्चा मिला second generation third generation का बच्चा आपको चालीस हज़ार पचास हज़ार के रेंज में छः महीने के आसपास का बच्चा मिल जाता है।
Second generation,
तो इसके बच्चे की जो बिक्री होती है ना, अच्छा ये भी बरबरी की तरह बच्चे देती है। यूँ समझिए कि आप बरबरी बारह से तेरह महीने बच्चे देती है, और ये फ़र्क है कि ये आपको तेरह से लेकर पंद्रह महीने में दो बार बच्चे देती है।
यानी कि पंद्रह महीने मान के दो और बच्चे दे देगी।
ये भी दो बच्चे देती है। फर्स्ट टाइम में भी हमारे पास जो पटिया सब छोटी छोटी आई थी, फर्स्ट टाइम में बच्चे दी तो वो भी दो दो बच्चे दी सर।
तो इसकी दूध की क्षमता कैसी है सर?
इसमें दूध में क्षमता सर कम होती है सर, बरबरी की अपेक्षा इसमें दूध की क्षमता कम होती है, बट इसके अंदर फैट इसके दूध में ना ज़्यादा होता है अन्य बकरियों की अपेक्षा। जैसे ब्रीड आती है, बरबरी है, सिरोही है, बिटल है, सोजत, उन सब की अपेक्षा दूध कम होने के बाद भी इसके बच्चे की ग्रोथ अधिक होती है, क्योंकि इसके दूध में फैट की मात्रा शायद लगभग आठ परसेंट होती है और अन्य बकरियों में लगभग चार से पाँच परसेंट होती है सर।
तो ग्रोथ रेट क्या होता है सर इन लोगों का?
और महीने का सर लगभग छः किलो आता है सर।
सालाना अगर बात करें फीमेल का तो वो कितना बॉडी वेट पकड़ती है और मेल कितना बॉडी वेट पकड़ता है?
फर्स्ट टाइम में जो पटिया जो होती है वो खस्सी के बराबर, मेल और फीमेल के दोनों का वेट गेन लगभग बराबर होता है। प्रेगनेंट होने के बाद एक बार बच्चे देने के बाद उसका वेट थोड़ा सा लॉस करता है और लगभग पंक्चुअल वे में चलता रहता है। यूँ समझे साठ से सत्तर किलो के आसपास में एक साल हो जाता है सर ये।
एक साल का हो जाता है।
जी सर।
अब बात करते हैं सर जो आपके पास बरबरी नस्ल के बकरी है, जो आपके फार्म में है अभी फ़िलहाल फीडिंग चल रहा था, उनका भोजन खिलाया जा रहा था, तो बरबरी नस्ल में बाहर काफ़ी झोल है सर, इस बात से आप भी अवगत होंगे, काफ़ी झोल आता है। बहुत सारे किसान भाई कहते हैं कि भाई हमको तो बरबरी नहीं खरबड़ी मिल गया, या जब टाइप का बरबरी कह करके कुछ और ट्रिमिंग करके दे दिया, तो इस पर आप क्या कहेंगे सर?
हाँ सर जी देखिए, जो चीज़ होता है वो दिखता है। जो भी किसान भाई अगर बकरी खरीद रहे हैं तो उनको ये तो ज़रूर जानना चाहिए, खरीदने से पहले कहीं पैसा दे रहे हैं तो ये चीज़ जान जाइए कि कहीं ना कहीं से अगर सस्ता मिल रहा तो सस्ते का सामान सस्ते की तरह होगा। क्वालिटी क्या चीज़ है वो आँख से छिप नहीं सकता। सारी दुनिया जानने की बरबरी जो होती है, कान खरी होती है, पीछे बाल नहीं होती, शरीर का चिकना होता है, स्पॉटदार होता है, इतना तो कोई भी देख सकता है ना सर। बट आँख, आप आँख बंद करके आप कहीं पैसा फेंक कर चले या फिर बाद में बोले कि हम ठगे गए, इसमें कि आप ठगे ज़बरदस्ती जानबूझ के आप ठगे गए ना, किसी ने आपको ठगा नहीं, आप खुद ठगे गए सर।
आप तीनों बकरी की बात करते हैं इनकम की सर। जो भाई हमारे बकरी पालन के व्यवसाय में उतरेंगे, कमर्शियल गोट फार्मिंग उतरेंगे, तो भाई उद्देश्य तो उनका वही रहेगा पैसा कमाना। अगर बरबरी नस्ल की फार्मिंग अगर दस बकरी से करेंगे तो सालाना कितनी कमाई हो सकती है, बोर नस्ल की फार्मिंग अगर दस बकरी से करेंगे तो सालाना कितनी कमाई हो सकती है, और काली वाली बकरी से बकरी पालन की शुरुआत करेंगे दस बकरी से तो कितनी सालाना कमाई हो सकती है?
बोर अगर प्योर है सर, एकदम फैक्ट बता रहे हैं सर, बोर अगर प्योर है तो एक साल में एक बकरी साठ से सत्तर हज़ार रुपया कमा के देगी।
एक बकरी।
एक बकरी साठ से सत्तर हज़ार रुपया बोर।
बरबरी सर?
बरबरी में जाते हैं तो बरबरी आपको तीस से चालीस हज़ार रुपया कमा के, अगर प्योर बकरी है तो तीस से चालीस हज़ार में दाग नहीं लगना सर।
और काली वाली जो आपके पास है सर?
काली वाली जो है वो चली जाएगी सर पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार में सर।
पंद्रह से बीस हज़ार।
पंद्रह से बीस हज़ार में सर। एक सारा हमने फ़ायदा की बात बोली है, फ़ायदा का मतलब it mean कि सारा जो भी हमने खर्च किया उन सबको हटाने के बाद जो शुद्ध बेनिफिट हो रहा हम उसकी बात बोल रहे
खर्च काट करके सर। कहा जाता है कि जो बोल्ड नस्ल की जो बकरियां हैं आम बकरियों से लगभग तीन गुना ज़्यादा खाती है, इस पर आप क्या कहेंगे सर? अनुभवी व्यक्ति हैं आप।
हैं। जी सर, नहीं खाती तो है, खाती है तभी जाके उसका वेट गेन आता है, बट जितना खाती है उससे कहीं ज़्यादा ग्रोथ भी दे देती है। अगर दो बकरी हमारी, जैसे आपने कहा ब्लैक बंगाल के, ब्लैक बंगाल पंद्रह से बीस हज़ार रुपये कमा के देती और ये हमने कहा कि लगभग साठ से सत्तर हज़ार रुपये कमा के देती, तीन गुना। अगर खाती दो गुना तो कमा के भी तो तीन गुना देती है सर। खाती कोई हाथी घोड़ा तो नहीं खाती है, कितना खाएगी, बहुत होगा तो पर डे तीस रुपये खाती है सर। हज़ार रुपये का महीना खाए, एक साल में कितना खाए, बारह हज़ार रुपये खा गए।
लेकिन पैसा साठ हज़ार दीजिए ना,
साठ हज़ार में अगर बारह हज़ार घटा दिया फिर भी तो लगभग पचास हज़ार दे के जा रही है ना, आपका बीस हज़ार घटेगी ना, फिर भी चालीस रुपये कमा के जा रही है ना, क्या जा रहा है आपका सर?
पंद्रह हज़ार हटा देते हैं, एक दस बकरी तो चार लाख रुपए दे देगा।
एकदम एकदम एकदम, इसमें कहीं से कोई दागी नहीं लगना है सर।
तो शाहनवाज भाई काफ़ी लंबा अनुभव रखते हैं बकरी पालन के व्यवसाय में, तो हमारे भाई जो बकरी पालन की शुरुआत करना चाहते हैं उनको क्या संदेश देना चाहते हैं,
हाँ सर जी देखिए, जो भी नए बंदे नए किसान अगर बकरी पालन करना चाहते हो तो बेहिचक करें। बस हमने तीन जो मूल बताए ना उसके हिसाब से वो कंट्रोल होकर चले। एक तो ये कि उनकी अपनी इन्वॉल्वमेंट होनी चाहिए। वो अगर सोचते कि हम पैसा लगा के दूसरे को दे दे, वो करके दे दे, दोस्त यार भाई स्टाफ कमा के दे दो, इम्पॉसिबल, नहीं कमा के दे सकते। दूसरा, आपके पास हरा चारा की व्यवस्था संपूर्ण होनी चाहिए। जितनी अधिक हरा चारा होगा ना आप उतने सफल होंगे, ये समझिए। तीसरा, आपको पेशेंस रखना है, एक से सवा साल यूँ कहा जा सकता है, एक से डेढ़ साल के बीच तक का आप पेशेंस रखें, इंशाल्लाह आपकी आय जो होगी फर्स्ट आपने बकरी में जितना पैसा लगाया वो आपकी दुगुनी हो जाएगी डेढ़ साल में सर।
और साथ ही अच्छी बकरी का चयन करें,
एकदम एकदम उसकी क्वालिटी में तो कहीं से समझौता ना करें। दो पैसा ज़्यादा लगे, हम दस बकरी की जगह पर पाँच बकरी रखेंगे, दो बकरी रखेंगे, एक बकरी रखेंगे, लेकिन क्वालिटी में कभी समझौता समझौता ना कीजिए। अगर क्वालिटी में समझौता कीजिए उसके बच्चे में समझौता होगा, जाहिर सी बात है उसके बेनिफिट ऑफ मार्जिन जो होगा ना उसमें भी कहीं ना कहीं बहुत समझौता होता चला जाएगा सर।
उसे भी समझौता हो गया। <laughs> चलिए बात है, बहुत बहुत धन्यवाद। और फैक्ट बात आपने बताया हमारे किसान बंधुओं को, और अपने अनुभव के आधार पर जो भी सर ने सीखा है, लंबा समय इन्होंने दिया है बकरी पालन के व्यवसाय को, और जो भी सीखा है साफ कोई से बताने की कोशिश की है आज की वीडियो में। तो आज की जानकारी दोस्त कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा, और इस तरह का और भी अपडेट जारी रहेंगे तो बने रहिएगा Grow My India YouTube channel के साथ। तब तक ख्याल रखिए अपना, धन्यवाद।